हेलो एवरीवन, तो फाइनली जो है amu ने जो है प्रोस्पेक्टस जो है रिलीज़ कर दिया है कि जिसमें कौन-कौन से कोर्सेज में पार्टिसिपेट कर रहा है amu इस ईयर, तो ऑफिशियली आउट हो गया है। और अब जो बाकी कोर्सेज हैं उनका एडमिशन कैसे होगा, उनका admission amu खुद ही कंडक्ट करवाएगा। तो कौन-कौन से कोर्सेज हैं इस प्रोस्पेक्टस में जो है मेंशन है, छः पेजेस हैं इस प्रोस्पेक्टस में, और इस प्रोस्पेक्टस को आप amu की साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। साइट का लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप गूगल से भी सर्च कर सकते हैं A M U controller exams dot com. कौन-कौन से कोर्सेज हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कोर्स डिटेल्स सारा इसमें मेंशन है। पहला कोर्स है वो है B S C honours home science. तो अगर आप B S C honours home science में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसमें आपको एडमिशन cuet के थ्रू ही मिलेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं बी ए ऑनर्स रिसर्च, इसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको एडमिशन कैसे मिलेगा, cuet के थ्रू ही मिलेगा। अब cuet में देखिए टेस्ट पेपर में जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है क्या क्या चीज़ें आपको सेलेक्ट करना है, इंग्लिश और जनरल टेस्ट। तो दो चीज़ें आपको देनी है, इंग्लिश और जनरल टेस्ट। और बी ए ऑनर्स रिसर्च यहाँ पे आपको ये दे दिया, ठीक है। इसमें भी क्या सब्जेक्ट आपको चूज करने, इंग्लिश और जनरल टेस्ट। अगला देख लेते हैं बी वॉक प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, इसमें भी आपको देख लीजिए टेस्ट पेपर की आपको सारी डिटेल दी हुई है, कौन से डोमेन सेलेक्ट करने हैं, कौन से पेपर सेलेक्ट करने हैं। जैसे कि अब यहाँ देखिए इसमें आपको इंग्लिश चूज़ करना है, फिजिक्स भी चूज़ करना है, डोमेन में, डोमेन में केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स भी, तो इसमें जनरल टेस्ट नहीं है, ठीक है। और B voc fashion design and garment technology, इसमें भी cuet के थ्रू एडमिशन होगा। तो ये सारे कोर्सेज हैं जिसमें admission cuet के थ्रू होगा और बाकी के लिए आपको amu का एंट्रेंस टेस्ट ही कंडक्ट करवाया जाएगा। जल्द ही जो है डिटेल बुलेटिन amu की आउट हो जाएगी, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। Thank you.